हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करते हैं सब मस्त होंगे आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नोक्या की तरफ से न्यूली लॉंच हुए एक ट्रूली वाइरलेस या बड के बारे में क्या इसके स्पेसिफिकेशन है क्या इसकी प्राइज है कैसा इसका परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलने वाले क्या इसकी बैटरी लाइफ है कब तक है हम खरीद पाएंगे क्या इंडिया के इंदर अविलेबल हो और इंडिया के इंदर क्या प्राइज इसकी होने वाले इन सारी चीजों के बारे हम बात करेंगे वीडियो में तो चलिए वीडियो को फटा-फट से सुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों में हर अंदर बढ़िया आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल एलग्रो टीकेफ में तो जैसा कि आप सभी को पता ही है कि नोक्या ने एक नया ट्रूली वायरलेस एयरबर्ड लोंज कर दिया जिसका नाम है भी एट जिरो फाइफ तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे कि क्या कुछ ने नुची specifications क्या features हमें इसके अंदर देखने को मिल पाते हैं वीडियो के आगे बटने से पहले आज के वीडियो का like मम हम i am set कर लेते है आज के वीडियो का like हम रखते है मात्र flex like का दस like तो आप मेरे को पता पहुचा ही दोगे तो फटा-फट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं इस तरीके की वीडियो के अंदर इंट्रेस्ट रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किये बिना बिल्कूल मच जीएगा नीचे दीए के रैड बटन को प्रे अधरी लाइफ हमें यहाँ देखने को मिल पाती है लेकिन अम डिटेल में बात करेंगे कि इसके अंदर हमें क्या कुस देखने को मिल पाता है तो यह नोकिया की तरफ से आने वाला पहला Active Noise Cancellation Yearbird है वैसे इससे पहले भी Nokia ने एक TWS Nokia Light कर नाम करके एक जो है लोंच किया था जिसकी प्राइस दगरीबन 3400 रुपे के आसपास थी वो ठीक था उन मेरे जैसे लोगों के लिए जिनको Yearbird का सोखतो है लेकिन pocket allow नहीं करती लेकिन यह भी जो है काफी अच्छी कर सकता है साइट तक जिसे लेना हो अब चलिए बात करते हैं इसके स्पैसिफिकेशन के बारे में तो इसकी जो है इस से यह बड को इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि इसकी जो बैटरी लाइफ है वो ज्यादा होई और वेट जो है इसका थोड़ा सा कम हो इसके अंदर हमें 13 mm की जो दो मतलब की दो इयर फोन है दो इयर बड्स हैं दोनों के अंदर सेपरेट सेपरेट हमें 30 mm का स्पीकर साइज यहां पर देखने को मिल पाता है जो की स्टूडियो क्वालिटी साउंड हमें यहां पर देखने को मिल पाता है जेस्चर कंट्रोल हमें यहां पर गूगल असिस्टेंस हमें यहाँ पर देखने को मिल पाता हुर यह दिए बात करें तो 25 डेसिबल तक का हमें जो है active noise cancellation यहाँ पर देखने को मिल पाता है ambient mode इसके अंदर दिया गया है जिससे हम जो है जो environment के अंदर जो sound है जैसे हमें कोई बोल रहा है तो वो sound जो है वो भी हम सुन सकते है एक gesture से जो है इसके अंदर ambient control जो है वो दिया गया है इसके लिए बात करें इस के बारे में थोड़ा सा और बैटरी वगेरा के उपर जाए तो जो एक earbud है हर earbud के अंदर separate हमें 45 mh की बैटरी दी गई है जो हमें full charge होने पे तकरीबन पांच गंटे की जो है बैटरी लाइफ प्रोवाइड करवा पाती है जो की noise cancellation के साथ है वहीं पे यदि बात करें case के अंदर तो case के अंदर जो हमें 20 hours के बैटरी लाइफ देखने को मिल पाते है तकरीबर 450 mh की बैटरी यहां पे दी गई है USB type C के साथ में यह case आता है तो जो है ना इनके अंदर case के अंदर type C charging port है होना चाहिए क्योंकि जो यह बट यूज करते है वो एक अच्छा smartphone भी यूज करते है जिसके अंदर type C port होता है तो इन्हें अलग से charger carry करने की जूरूत नहीं होती है वरना ऐसा होता है कि मतलब कि mobile जो है type C है और जो हमारी audio device है वो इसके अधर बात करें जो है वाटर रजिस्टेंस और डॉस्ट रजिस्टेंस वेट रजिस्टेंस स्वेट रजिस्टेंस तो उसके लिए हमें आई-प्यक्स 5 की रेटिंग आपर देखने को मिल पाते है हलका फुलका जो पानी है जहल लेगा थोड़ा पसीना वागिरा ऐसा कुछ खास इसके अंदर नहीं है कि मतलब आप जो इसे तीन मीटर वाटर के अंदर जो है वो लेके जारें ऐसा नहीं है लेकिन नॉर्मल ये जहल सकता है वहीं पर बात करने तो यह जो है अभी दो कलर ओप्शन के अंदर लॉंच किया गया जिदी सीधी पासा में किया एसकी यूरो के अनदर प्राइस की तो 99.99 यूरो जो है वो इसकी प्राइस होने वाली है और इंडियन रुपीस के अंदर इसकी प्राइस जो है 8800 रुपए रखी गई है वैसे यह गलोबली लोंच हो चुका है 12 तारीख-या नहीं आज ही की तारीक में गलोबली लोंच हो उमीद करता हूँ वीडियो आपको informative लगे होगी अच्छे लगे होगी इसी तरीके की टेक्वेश से जूड़ी और वीडियो के लिए आप मरचन को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा नीचे देगे red बटम को प्रेस करके और वीडियो अच्छे लगा तो वीडियो को लाइक क साथ में तब तक के लिए धन्यवाज जैहिन